नमस्कार दोस्तों, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ कि भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दूं, इन 24 घंटे में आपके जीवन में कुछ अनेकों परिवर्तन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें, आपने अपने जीवन में जिस भी चीज़ की उम्मीद की थी वह आपके हाथों से निकल जाती है, लेकिन अब आप लोगों के सामने कुछ ऐसी स्थितियां उत्पन्न होंगी कि अब आपको सब मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, आपसे बड़ा खुशनसीब इंसान अब कोई नहीं होगा। स्वयं दोस्तों शिव शंकर का आशीर्वाद आपको मिला है। दोस्तों अब जो होने वाला है वह आपके घर में धन की वर्षा अवश्य करेगा और आपकी झोली भी दोस्तों भरने वाली है। बस आपसे निवेदन है कि ग्रह सितारों का साथ जब आपको मिले तो आपको कुछ खास उपाय करने की आवश्यकता है। जी हाँ दोस्तों, ताकि आपको अपने जीवन का नया खजाना प्राप्त हो सके। दोस्तों आपको बता दें कि ऐसे में आप लोगों को थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है, तभी आप अपने जीवन में एक सफल व्यक्ति बन पाएंगे। दोस्तों इसके साथ नकारात्मक प्रभाव आपकी राशि पर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और हम जानेंगे कि कैसे आप अपने परेशान मन को शांत कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में सारी की सारी जानकारी बहुत ही सटीक तरीके से हमने बताई है और ख़ास उपाय भी दिए हैं, कई गंभीर सावधानियां भी आपको बताएंगे दोस्तों, जिससे आप किसी भी प्रकार की दुख और परेशानी में नहीं पड़ेंगे और आपको हर प्रकार की समस्याओं से भी बचने का मौका मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि आपका व्यापार, करियर, क्षेत्र, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्रेम संबंध, राशिफल कैसा रहने वाला है और आपकी जानकारी के लिए भी बताना चाहूँगी कि किस प्रकार माता रानी की आशीर्वाद से भी आप लोगों को शुभ संकेत मिले हैं। दोस्तों कैसे आपके जीवन में बड़ी घटनाएं घटित होने वाली है, इसलिए आपसे निवेदन है कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखने की कृपा करें ताकि हर प्रकार की जानकारी आपको समय-समय पर प्राप्त हो सके। और दोस्तों बताएंगे भाग्योदय, धन प्राप्ति का समय कैसे रहने वाला है, बड़ी खुशखबरी की कैसे आपको प्राप्ति होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इन दिनों में कार्य सिद्धि योग, भाग्यवान योग, दो राजयोग और एक धन योग का भी निर्माण हो चुका है, जिसमें दोस्तों आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है। दोस्तों बड़े परिवर्तन आपका इंतज़ार कर रहे हैं अगले 24 घंटे में, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों इस 24 घंटे में आपको अनेकों प्रकार के लाभ मिलेंगे, धन लाभ मिलेंगे। बस आपसे निवेदन है कि आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और जो लोग दोस्तों कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से ओम नमः शिवाय हर हर महादेव लिखेंगे, उन्हें महादेव का पूरा आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आपकी राशि के महाराशि फल के बारे में।
समझदारी से स्थिति को संभालने का प्रयास करिए दोस्तों। कटुवचन बोलने से बचना चाहिए। इतना ही नहीं, घर के बड़ों और कुछ बुजुर्गों की सलाह मार्गदर्शन को भी आप अपने जीवन में लागू कर सकते हैं। इस समय किसी दूसरे को सलाह देने से बचें। दोस्तों, व्यवस्थित दिनचर्या बनाए रखने के लिए कुछ योजनाएं बनाने की आवश्यकता है। आप उसमें कामयाब भी रहेंगे। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में रुचि बढ़ने से आपके व्यवहार में सकारात्मक बदलाव आएगा। विद्यार्थी और युवा वर्ग अपने भविष्य संबंधित योजनाओं को क्रियान्वित करेंगे और उसमें उन्हें काफ़ी हद तक सफलता भी मिलेगी और थोड़ा सजग भी रहेंगे। व्यक्तिगत कार्यों के साथ साथ पारिवारिक गतिविधियों पर भी आपको गहरी नज़र रखने की आवश्यकता है, तभी दोस्तों आप अपने जीवन में एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, आपको किसी भी तरह का दोस्तों लोग आपका छल करने के साथ में या किसी भी तरह का बहाना बना सकते हैं, इसलिए ऐसे लोगों से कुछ खास बचकर रहने की आवश्यकता है। और दोस्तों इसके साथ ही साथ बता दें कि लोग यदि आपके जो नज़दीकी रिश्तेदार हैं वे यदि दूर रहते हैं तो उनके पास जाने का मौका आपको मिल सकता है। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि इस समय आपके जीवन काल पर सबसे प्रमुख समय में से एक अच्छा समय पड़ रहा है, क्योंकि दोस्तों आपके जीवन में अब जो होने वाला है इसे देखने के बाद में लोग भी यही कहेंगे कि वाह क्या नसीब है, क्योंकि दोस्तों आप इतने कम समय में काफ़ी हद तक धनी बनने वाले हैं। दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि भगवान की अगर देर है परंतु अंधेर नहीं है, और दोस्तों ठीक आपके ही जीवन में भगवान का अब चमत्कार अब आपके जीवन पे पड़ने जा रहा है। ऐतिहासिक परिवर्तन करने की आवश्यकता है। दोस्तों इसके साथ ही साथ यदि मैं आर्थिक समय की बात करूं तो आपको रुका हुआ पैसा मिल सकता है। दोस्तों दान पुण्य दें और इसके साथ ही साथ बता दें लोगों की मदद करें, तभी आपको लाभ मिल सकता है। बता दें तेल भुना खाने से परहेज करें, अनचाहे ख्यालों को दिमाग पर कब्जा ना करने दें, शांत और तनाव रहित रहने की कोशिश करें। इससे दोस्तों आपकी मानसिक स्थिरता बढ़ेगी। मनोरंजन और सौंदर्य में ज़रूरत से ज़्यादा दोस्तों वक्त खर्च ना करें। कोई ऐसा रिश्तेदार जो बहुत दूर रहता है आज आपसे संपर्क कर सकता है। अप्रत्याशी रोमांस दोस्तों आपको अचानक मिल सकता है। यदि आप दोनों के साथ में शाम को बाहर घूमने के लिए जाते हैं दोस्तों आपके आत्मविश्वास में भी वृद्धि हो रही है और दोस्तों तरक्की साथ नजर आ रही है। आप अपनी बातचीतता में मौलिकता रखें क्योंकि किसी भी प्रकार का बनावटीपन आपका फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा। आज आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ बेहतरीन पल गुजार सकते हैं। आज का दिन आपके प्रभाव व प्रताप में वृद्धि लेकर आएगा। आपको लाभ के नए नए अवसर भी मिलने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपकी कुछ योजनाएं फिर से शुरू हो सकती हैं। दोस्तों आप प्रतिस्पर्धा में भी रुचि दिखाएंगे। आपको धन के मामलों में अपने आप पर आंख व खान खुले रखने होंगे, तभी आप दोस्तों उनसे पीछा छुड़ा पाएंगे। और नौकरी के लिए भी दर दर भटक रहे लोगों को आप कोई अच्छी सूचना दे सकते हैं।
आपको किसी सरकारी काम व उसके नियमों का पालन करना होगा, नहीं तो दोस्तों आपसे कोई बड़ी गलती हो सकती है। प्यार और परिवार की यदि मैं बात करूं तो आपके विचार सबसे अलग है, लेकिन दोस्तों आपकी बातें लोगों को हर्ट कर सकती हैं। सोच समझकर बात करिए दोस्तों, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। जल्दबाजी में लिए गए फैसले आप लोगों का आर्थिक नुकसान कर सकते हैं। दोस्तों आपको अपने जीवन साथी को समझना आपके जीवन में बाहर लेकर आएगा। पहले से दोस्तों प्लान या फिर यात्रा रद्द हो सकती है। ऐसे में आपको अपने साथ में घूमना आनंदित कर सकते हैं। वैसे दिन में दोस्तों बाद में आप थोड़ा खाली समय चाहेंगे ताकि आप अपने चाहने वालों के साथ में दोस्तों कुछ फुर्सत के खास पल गुजार पाएँ। खुद पर भरोसा रखें और नए दोस्त बनाएं। समय के साथ साथ लोग आपके जीवन में भी आएंगे और जा सकते हैं, लेकिन दोस्तों सोलमेट आपका हमेशा आपका साथ देगा। आप अपने जीवन साथी के मुश्किल समय में उनका सहारा बने। व्यवसाय, करियर दोस्तों और आर्थिक राशिफल की यदि मैं बात करूं तो धन संबंधित मामलों में निवेश के लिए दोस्तों पिता या फिर कंसल्ट की राय लें ताकि भविष्य में किसी भी तरह के नुकसान से बचा जा सके। आपकी कड़ी मेहनत और योगदान के लिए सराहना आपको प्राप्त होगी। अपने कीमती सामान या फिर पैसे की हिफाजत करें, क्योंकि दोस्तों आज धन की हानि होने की संभावनाएं हैं। पिछले कुछ समय से दोस्तों आप बहुत काम कर रहे थे, अब समय आ चुका है थोड़े ब्रेक लेने का। आप अपने पुराने दोस्तों के साथ में समय बिता सकते हैं। निडर होकर अपनी बातें कहें व समझाएं। लोगों को बताएं कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं ताकि लोग आपको समझ सकें। जितना हो सके लोगों से जुड़ें और बातचीत करें। सेहत की यदि मैं बात करूं तो शरीर के निचले हिस्से में आपको कुछ परेशानियां हो सकती हैं, इसीलिए संभव हो तो हल्का आहार ही ग्रहण करें। आज के लिए दोस्तों उपाय, राम रक्षा स्रोत का पाठ करना बेहद ही लाभकारी देखा जाएगा। तो दोस्तों आप अपने जीवन में खुशियां बनाइए और दूसरों को भी खुश रखिए। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हर प्रकार की जानकारी आपको समय-समय पर प्राप्त हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।